Welcome to Knowlegestic and wellness. आज हम जानेंगे Millet क्या होता है और इसके कितने प्रकार होते हैं। Millet को हिंदी में बाजरा कहते हैं। छोटे आकार के बीज को Millet कहा जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक होते हैं। Millet पहाड़ी, तटीय वर्षा, सूखा आदि इलाकों में बेहद कम संसाधनों में उगाया जाता है। एक तरफ Millet को उगाने में कम लागत आती है। Millet के सेवन से शरीर को कई तरह के पोषक तत्व मिल जाते हैं जो साधारण खान पान से मुमकिन नहीं है। Millet एक सुपर फूड है। Millets में गेहूं और चावल की तुलना में ज़्यादा मात्रा में एंजाइम, vitamins और minerals पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें सोल्यूबल और इनसोल्यूबल फाइबर्स की मात्रा ज़्यादा होती है। तो जानते हैं millets कितने प्रकार के होते हैं। नंबर एक है राजगिरा, नंबर दो है सनवा, नंबर तीन कुट्टू, नंबर चार है रागी, नंबर पाँच है कंगनी, नंबर छः है कोडो, नंबर सात है सामा, नंबर आठ है बाजरा, नंबर नौ है चेना और नंबर दस है जवार। तो ये हो गए Millet के दस प्रकार। Millet के सेवन से हमारे शरीर में कई तरह के पोषक तत्वों की पूर्ति होती है। इसमें ज़्यादा मात्रा में fiber पाया जाता है, इसलिए पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है। साथ ही इसके सेवन से ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल रहने में मदद मिलती है और हृदय स्वास्थ्य के लिए Millet बहुत ही फायदेमंद साबित होता है। वज़न कम करने के लिए Millet का सेवन बहुत ही फायदेमंद साबित होता है, क्योंकि इसमें fiber की मात्रा ज़्यादा होती है जो लंबे समय तक पेट को भरा रखती है, जिससे वज़न कम करने के लिए मदद मिल सकती है। तो ये हो गए vitamins, minerals, पोटेशियम, मैग्नीशियम और fiber से भरपूर ऐसा ये Millet। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। Thank you, thank you for watching.